नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ कि आप सभी लोग एकदम स्वस्थ और मस्त होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ जो कि CUET PG से रिलेटेड होगी और economics वाला जो सब्जेक्ट है, पेपर कोड आपको बता देता हूँ, COQP10 है, ठीक है। ये वाली जो सब्जेक्ट कोड है CUET PG का, अगर आपको पोस्ट ग्रेजुएशन मास्टर्स में एडमिशन लेना है MA in economics, तो उसके लिए ये सीरीज़ है। और मैं धीरे धीरे करके मतलब सारे लूँगा जो MCQs basically exam point of view से इंपॉर्टेंट है, वो सारे MCQ करेंगे। जैसे इसके माइक्रो economics के कुल सिक्स हंड्रेड के अराउंड MCQs है, तो वीडियो में मैं ऐसे ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव या बीस पच्चीस करके मतलब हर एक वीडियो में ऐसे एक सीरीज़ प्लेलिस्ट बना दूंगा, तो आप वहाँ से जाके वो प्लेलिस्ट चेक कर लेना, important MCQs for micro economics CUET PG, ठीक है। कुछ इस प्रकार से मैं नाम दे दूंगा उसे। बाकी हाँ, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी चाहिए तो वो डिटेल्ड वाला मैंने जो कॉन्सेप्ट समझाया हुआ है वो economics ऑनर्स के लेक्चर्स में देख सकते हैं, प्लेलिस्ट मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है। तो बिना देरी करे शुरू करते हैं भाई। तो क्वेश्चन भी बेसिक से लेके क्या कहते हैं एडवांस होते चले जाएंगे और बीच बीच में थोड़े बहुत ऐसे आपको कॉन्सेप्ट भी रिवाइज हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन बैंक लगाना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, बेसिकली मॉक टेस्ट ये लास्ट में ज़रूर करना चाहिए। और जैसे कि आपके रह भी अब पंद्रह पंद्रह के अराउंड दिन रहेगा, कुछ मुश्किल से दो हफ्ते रहेगा, तो जितने जितने क्वेश्चन बैंक हो सकते हैं वो लगाओ और मॉक टेस्ट वगैरह दो, उससे आपके कंसेप्ट भी रिवाइज हो जाएंगे और आपकी स्पीड भी बनेगी, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, the law of demand refer to, तो ये आप सभी को पता है, वो प्राइस डिमांड रिलेशनशिप के बारे में बताता है, लॉ ऑफ डिमांड जो होता है। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, typical demand schedules quantity demanded, ये आप सभी को पता है, varies inversely with the price, मतलब प्राइस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट होती है वो, मतलब प्राइस बढ़ता है डिमांड कम होती है, या प्राइस कम होता है डिमांड बढ़ती है, ठीक है। बहुत ही बेसिक से है, अभी स्टार्टिंग बेसिक से होगी। Normally when price per unit of a good falls its quantity demanded increases, ये मैंने अभी आपको बता ही दिया कि जब भी मतलब इन्वर्स रिलेशन होता है तो इसलिए जब भी प्राइस फॉल होगा तो क्वांटिटी डिमांडेड इंक्रीज होगी। तो फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं, fall in price of a commodity leads to, और ये आप पहले खुद भी मतलब देखते हैं ना, सॉल्व करते हैं ना, ठीक है, फिर देखना आपके सही है या नहीं। क्वेश्चंस आपको दिख ही रहे होंगे, मैं सारे आपको दिखा देता हूँ, I hope clear होंगे। अब फोर के में ही शूट कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो इसमें जब प्राइस ऑफ गुड मतलब कमोडिटी डिक्रीज होता है तो उससे क्या होता है, कंज्यूमर की रियल इनकम बढ़ती है, जिससे उसकी परचेजिंग पावर बढ़ जाती है, ठीक है। तो इसका आंसर भी हो जाएगा सी। तो फिफ्थ पे आ जाते हैं कि demand schedule is shown as result in increase of size in family, ये नहीं बताता। बेसिकली वो क्या होता है, प्राइस का फंक्शन होता है कि प्राइस के चेंज होने पे आपका जो क्वांटिटी डिमांडेड है उस पर क्या फ़र्क पड़ता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका C, a function of price alone.
तो सिक्स क्वेश्चन करिए, market demand for any good is a function of, ये आप बताइए सबसे पहले मार्केट डिमांड होता क्या है। मार्केट डिमांड टोटल डिमांड को कहते हैं by all the buyers of the commodity in the market, ठीक है। तो वो बेसिकली किन किन फैक्टर्स पे अफेक्ट करती है, तो फंक्शन बेसिकली किस किन फैक्टर्स पे वो अफेक्ट करेगी। तो सबसे पहला प्राइस, वही हो गया कि प्राइस बढ़ेगा तो वो क्वांटिटी डिमांडेड घटेगी, और इनकम पे ये डायरेक्टली रिलेट होती है, इनकम बढ़ेगी तो उसकी भाई डिमांड भी बढ़ेगी, और फिर वही आपका प्राइस ऑफ अदर गुड्स पे भी ये डिपेंडेंट करती है। अदर गुड्स का मतलब यहाँ पे कौन सा आ गया आपका, एक तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स या सब्सटीट्यूट गुड्स हो गए, तो इन सब पे भी डिपेंड करती है जो आपकी मार्केट डिमांड होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑल ऑफ द अबव। तो सेवन क्वेश्चन पे आ जाते हैं, the demand curve for a commodity is generally drawn on the assumption that first the commodity has no substitute, इससे कोई रिलेशन नहीं है, वो भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। हाँ ये वाला जरूरी है भाई, taste, income and all prices should remain constant. भाई अगर इसमें से कुछ भी चेंज होता है तो वो अपनी क्वांटिटी डिमांडेड इधर उधर कर लेगा, ठीक है। तो इसका आंसर है बी। तीसरा देख लेते हैं, the average household consist of two person, इसका भी कोई मतलब रिलेटेड नहीं है। Purchase of the market are made by a free market, तो इसका भी कोई यहाँ से रिश्ता नहीं है। तो भाई एट्थ क्वेश्चन पे आ जाओ, typical demand curve can not be, तो आपको पता है जो टिपिकल है वैसे हो सकता है, पर जो टिपिकल डिमांड कर्व है नॉर्मल वाला जो होता है तो वो कभी भी अपवर्ड नहीं हो सकता टू द राइट, मतलब ऐसे नहीं जा सकता, ठीक है, वो डाउनवर्ड स्लोपिंग ही होता है जो टिपिकल डिमांड कर्व होता है। तो इसका हो गया भाई डी। नाइन्थ आ जाता है, when law of demand operates the demand curve, तो ये भी आप सभी को पता है डिमांड कर्व जो है लेफ्ट से राइट पे स्लोप डाउनवर्ड होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। फिर टेंथ पे आ जाते हैं, for most consumers apple and oranges are substitute good, therefore we would expect a rise in price of apples which will lead to, तो जैसे कि ये सब्सटीट्यूट गुड है तो अगर एप्पल का प्राइस बढ़ जाएगा तो भाई लोग एप्पल को कम खरीदेंगे क्योंकि जो ऑरेंज है उसका सेम सब्सटीट्यूट है, तो इससे क्या होगा ऑरेंज की जो डिमांड बढ़ जाएगी, इसलिए वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा डिमांड कर्व में, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। सेटिरस ग्यारहवें पे आ जाता है, ceteris paribus clause in the law of demand does not mean, सबसे पहले इसका मतलब होता है एवरीथिंग रिमेन कांस्टेंट, बेसिकली जो एक्सेप्शंस होती है या अदर फैक्टर्स होते हैं तो उसे कांस्टेंट रखते हैं, तो आगे ये लिख देते हैं सेटिरस पेरिबस। तो अभी आपने देखा कि भाई डिमांड शेड्यूल ऑलरेडी फंक्शन होता है प्राइस का, तो प्राइस के चेंज पर ही आप क्वांटिटी डिमांडेड देखेंगे तो पहले तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता, मतलब सेटिरस पेरिबस में ये तो इंक्लूड होगा ही नहीं, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड बेसिक उसके फंक्शन पे चल रहा होता है कि भाई प्राइस के चेंज होने से आपका क्वांटिटी डिमांडेड पे क्या uh, असर आएगा, ठीक है। तो ये सेटेरस पेरिबस नहीं होगा, ये अदर फैक्टर्स बीइंग कांस्टेंट नहीं होंगे। अदर फैक्टर्स जो हो गए, ये आपकी इनकम हो गई, प्राइस ऑफ सब्सटीट्यूट हो गया, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हो गया, ये ना चेंज हुए, ये uh, इसमें आ जाएगा, बट ये प्राइस ऑफ कमोडिटी नहीं चेंज होगा, ये इसमें नहीं आएगा, ठीक है। तो इलेवेंथ का हो गया आपका ए।
तो ट्वेल्व देख लेते हैं, which of the following could provide us an example of exceptional demand curve. तो सबसे पहले गिफन गुड्स आपको पता ही है अपवर्ड स्लोपिंग होता है, तो ये तो हो गई एक्सेप्शन, ठीक है। दूसरा हो गया based on fear of a future rise, भाई फ्यूचर में अगर प्राइस बढ़ जाते हैं तो लोग क्या कहते हैं स्टॉक अप करना शुरू कर देंगे, तो ये भी एक इनइलास्टिक उसमें आ जाएगा, तो ये भी एक एक्सेप्शन वाला केस हो गया, ठीक है। और तीसरा आ गया सेकंड हैंड क्लोथ्स, इसका कोई रिलेशन नहीं है, इसका नॉर्मल क्या कहते हैं demand function law of demand है जो वो फॉलो करेगा, और डेली न्यूज़पेपर भी लॉ ऑफ डिमांड फॉलो करेगा, तो इसका बी हो गया भाई, ये दोनों आपका इसमें नहीं आएंगे। थर्टीन पे आ जाते हैं, which of the following is, एक second, true in case of normal goods. तो नॉर्मल गुड्स आपको पता है लॉ ऑफ डिमांड फॉलो करता है, प्राइस इंक्रीज होता है तो डिमांड डिक्रीज होती है, तो इसका आ जाएगा आपका थर्टीन, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो फोर्टीन में पूछा है भाई एक्सेप्शनल डिमांड कर्व क्या होता है, तो यहाँ पे आप बता ही सकते हैं ये जो अपवर्ड टू द राइट होता है ये वाला आपका एक्सेप्शन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका एक्सेप्शनल डिमांड कर्व होता है जो स्लोप करता है अपवर्ड टू द राइट वाले उसमें, तो ये हो गया। फिफ्टीन पे आ जाते हैं, when there is a decrease in demand the demand curve, इसमें क्या आएगा भाई, तो अगर डिक्रीज होती है तो क्या होता है, वो मूव डाउनवर्ड करते हैं टुवर्ड्स द एक्सिस पे, तो ये आपका इसका भी ए हो जाएगा। सिक्सटीन पे आ जाते हैं, two goods have consume simultaneously, जो साथ में लिए जाते हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होते हैं, ठीक है, ये आपको पता ही है। Which of the following pair of commodity is an example of substitute, तो इसमें आपका क्या आएगा, तो इन दोनों का कोई uh, ये तो कॉम्प्लीमेंट्री हो गए भाई, कॉफ़ी और मिल्क, ठीक है, इनका कोई रिलेशन ही नहीं है, ये भी कॉम्प्लीमेंट्री हो गए, ये ऑयल है भाई, ये ना हो तो ये यूज़ कर सकते हैं, ये ना हो तो ये यूज़ कर सकते हैं, तो इसका ये आ जाएगा मस्टर्ड ऑयल और ये कोकोनट ऑयल। अट्ठारहवां आ गया bread and butter, lamb and mint sauce, illustrate the example of inter related demand known as, जिसे इंटर रिलेटेड को क्या कहते हैं, जॉइंट डिमांड भी कहा जाता है, तो इसका हो गया डी, कि ये अलग से डिमांड नहीं करे जाते, ये जॉइंटली क्या कहते हैं डिमांड करे जाते हैं। एक और एग्जांपल लूँ तो भाई जैसे प्रिंटर में आपका इंक हो गया, प्रिंटर और इंक, तो वो भी ऐसे आपका जॉइंट डिमांड में आ जाएगा, ठीक है। आप नाइनटीन पे आ जाते हैं, a commodity the price of which has fallen but is expected to fall further will present a demand curve. तो नाइनटीन का आपका हो जाएगा जो आंसर हो जाएगा वो regressive at the lower end होगा। अब आपको ये पता होना चाहिए जो रिग्रेसिव डिमांड कर्व होता है एक लोअर एंड में, इसका मतलब ये हो जाता है भाई जैसे आपका प्राइस ऑफ प्रोडक्ट जो डिक्रीज होता है तो क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो इंक्रीज होती है बट एक डिक्रीजिंग रेट पे होती है, ठीक है। बेसिकली इसका क्या मतलब हुआ कि डिमांड जो है वो रिलेटिवली ज़्यादा इलास्टिक है लोअर प्राइसेस पे, आ, माने कि जो आपके कंज्यूमर्स हैं वो मोर रिस्पॉन्सिव हैं to the price change when the price is low. ये बेसिकली आपको उन गुड्स पे देखा जाएगा, या तो लग्जरीज पे या नॉन एसेंशियल आइटम्स पे, तो वहाँ पे आपको देखा जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी पे आ जाते हैं, when an individual's income falls while everything remain constant, इसी का मतलब क्या कहते हैं भाई, सेटेरिस पैरिबस होता है, ठीक है। His demand for an inferior good, तो इनकम के साथ आपको पता है जो इंफीरियर गुड है उसका इन्वर्स रिलेशन होता है, तो फॉल होगी तो इसकी भाई इंक्रीज हो जाएगी। तो इसका आंसर जो है आपका वो हो गया ए। इक्कीसवें पे आ जाता है, if two goods are complement this means that a rise in the price of one commodity will induce an upward shift in demand of for the other commodity. तो यहाँ पे आपको पता ही है भाई, कॉम्प्लीमेंट गुड का अगर प्राइस बढ़ता है तो दूसरे वाले कॉम्प्लीमेंट, क्योंकि वो साथ में लिए जाते हैं, तो उसकी जो है डिमांड जो है वो भी कम हो जाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, आपका downward shift in demand of other good. बाईसवें पे आ जाते हैं, आपको दिख नहीं रहा है, एक सेकंड दीजिए मुझे। तो इसका आपका पहला हो जाएगा upward to the right from the origin, तो राइट तो जाएगी upward from left to right, but इसका ये वाला सी वाला पार्ट आएगा। इसका मैं रीज़न देता हूँ क्यों आएगा upward from left to right only beyond a certain level of consumer income, क्योंकि जब तक कंज्यूमर वो लग्जरी अफोर्ड नहीं कर पाता तब तक उसके लिए वो फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। पर जब वो एक, एक सर्टेन थ्रेशोल्ड पे पहुँच जाएगा जहाँ वो ये कर पाता है, लग्जरी उसके लिए अफोर्ड कर पाएगा, तो उसके लिए ये जो है इनकम के बढ़ने पे आपका इसकी डिमांड कर्व भी जो है वो इंक्रीज होनी शुरू हो जाएगी। मतलब जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे ही आपका जो है इंक्रीज होगी in the demand of luxury goods, ठीक है। तो आपका ट्वेंटी थर्ड पे आ जाते हैं, an income demand curve for in inferior commodity always slopes. तो यहाँ पे आपको पता ही है डाउनवर्ड होगा। ये किस लिए होता है, क्योंकि आपकी जो है negative income elasticity of demand होती है। इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती है तो वो हायर क्वालिटी ऑल्टरनेटिव्स पे स्विच कर जाते हैं, इंफीरियर गुड्स की जो डिमांड है वो आपकी कम हो जाती है। सो ट्वेंटी फोर पढ़िए भाई, change in quantity demanded refers to, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई, जो मूवमेंट होती है सेम डिमांड कर्व के कि भाई इस प्राइस पे कितने क्वांटिटी डिमांड हो रही है, तो वही आपका चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड में बताता है। तो ये हो जाएगा आपका option C, movement on the same demand curve. Twenty fifth पे आ जाते हैं, लास्ट क्वेश्चन रखेंगे इस वीडियो का, ठीक है। पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन की मैं लेके चल रहा हूँ, ठीक है, ताकि ज़्यादा लंबी ना हो। आ, ये है आपका when the price of substitute of commodity X fall the demand for X. तो यहाँ पे क्या होगा भाई, वो इसमें लिखा हुआ है, ये ध्यान रखना, सब्सटीट्यूट ऑफ कमोडिटी एक्स, ठीक है। तो ये नॉर्मल जो सब्सटीट्यूट एक्स का है, मान लो वाई है कोई, तो उसका अगर प्राइस फॉल हुआ है तो लोग वाई पे शिफ्ट हो जाएंगे, तो इसके कारणवश क्या होगा, एक्स की डिमांड जो हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी फॉल, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही था भाई, पच्चीस क्वेश्चन करा लिए, तो ऐसे ही कर करके पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन कराता रहूँगा। तो इसके माइक्रो के माइक्रो के छः सौ कुछ क्वेश्चन है, छः सौ तीस, ठीक है। फिर आगे एम एम ई आएगा आपका, मैक्रो आएगा, इंडियन इकोनॉमी वगैरह, तो उसके ऐसे धीरे धीरे करके क्वेश्चन करेंगे हम। तो बाकी मैं अपलोड करता रहूँगा, जैसे ही बनाता रहूँगा, ठीक है, क्योंकि दिन काफ़ी कम रह गए। तो thank you guys for watching this video. आपको अच्छी लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।